दोस्तों, अगर खेत में पराली जलाई तो किसानों को मिलने वाली कृषि विभाग से समस्त सम्मान निधि समाप्त कर दी जाएगी, क्योंकि ये वायु प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण बनता है, जिसको लेकर सरकार काफी सख्त है। जी हां दोस्तों, अगर कोई किसान पराली जलाता पकड़ा जाता है तो इसमें 1 एकड़ तक जमीन के लिए 2500 रुपए जुर्माना है और 1 एकड़ से ऊपर होने पर 5000 तक का जुर्माना लगाया जाता है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अलग अलग राज्यों में इस समय पराली जलाने की घटनाएं देखने को मिल रही हैं। हालांकि राज्य सरकार द्वारा पराली जलाने से रोकने के लिए अलग अलग प्रावधान किए गए हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में इस पर बड़ा फैसला किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें कि इस फैसले के तहत अगर खेत में पराली जलाई तो किसानों को मिलने वाली कृषि विभाग से समस्त सम्मान निधि समाप्त कर दी जाएगी, क्योंकि ये वायु प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण बनता है, जिसको लेकर सरकार काफी सख्त है। ये फैसला उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में लिया गया है। अगर कोई पराली जलाता पकड़ा जाता है तो इसमें 1 एकड़ तक जमीन के लिए 2500 रुपए जुर्माना है और 1 एकड़ से ऊपर होने पर 5000 रुपए तक का जुर्माना लगाया जाता है। दोस्तों, कृषि विभाग में डिप्टी डायरेक्टर अरविंद सिंह के अनुसार आपको बता दें कि इस मामले में लगातार शिकायतें आती थी, लेकिन सैटेलाइट से मिली तस्वीरों के आधार पर एक्शन लेने से पिछले साल लगभग 23 मामले सामने आए थे, लेकिन इस साल केवल एक मामला सामने आया है। इसका मतलब यह है कि लोग अब जागरूक हो रहे हैं। आपको बता दें कि पूर्वांचल में सर्दी ने दस्तक दे दी है और सूरज ढलने के बाद रात होते ही कोहरा गिरने लग रहा है। जब MMUT परिसर में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने वायु प्रदूषण ऑटोमेटिक मशीन से उसका हिसाब लगाया तो एयर क्वालिटी इंडेक्स से पता चला कि दीपावली के बाद हवा में प्रदूषण कम हुआ है। यानी देखा जाए तो जिस तरह से पिछले साल पराली जलाने के 23 मामले सामने आए थे, इस साल मात्र एक मामला सामने आया है। यानी कि लोगों के मन में कहीं ना कहीं जुर्माने का खौफ है और साथ ही कृषि विभाग से मिलने वाली नीतियों के छीन जाने का भी खौफ है। आपको ये भी बता दें कि उत्तर प्रदेश में पराली की घटनाओं में गिरावट देखने को मिली है। पिछले साल के मुकाबले उत्तर प्रदेश में 38% कम पराली जलाई गई है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए जनता की आवाज।
जनता की आवाज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं।